नंदुरबार जिला ये महाराष्टर का एक बहुत ही पिछडा हुआ आदिवासी शेत्र है आज कोरोना की स्थिती यहां बहुत गंभीर हो चुकी है हर गाव में आज कोरोना के पेशेंट्स मिल रहे है और जिले में जितने अस्पताल है वो सभी अस्पतालों में आज कोरोना के पेशेंट्स इलाज करवा रहे है नंदुरबार जिला एक आकांखशी जिला है और आकांखशी जिले में CSR के माध्यम से काफी निधी हमको यहां विकास कामों के लिए उपलब्द होता है कोरोना के इस वैश्विक महामारी के समय में भी CSR के माध्यम से नंदुरबार के जिला हो इस्पताल को 4000 इंजेक्शन रेमडिसिविर मिले है हमारे नंदुरबार जिले के जिला दीकारी डॉक्टर राजेंदर भारुड ने ये CSR फंट से मिले हुए जो इंजेक्शन थे इनमें से 1000 इंजेक्शन यहां के एक स्थानिक शिवसिना लीडर के एंजियो को रोटरी वेलनेस सेंटर को बेचने के लिए ये 1000 इंजेक्शन उन्होंने दिये है ये जो इंजेक्शन आये थे CSR फंट से ये जिले के गरीब पेशेंट्स को मुफत देने के लिए आये हुए थे उनको मुफत इलाज करवाने के लिए मुफत इंजेक्शन देने के लिए ये प्राप्त हुए थे लेकिन जिलादी कारी ने illegally ये सभी injections एक हजार injections चंदरकांत रगुएंशी जो यहां के शिवसेना नेता है उनके रोटरी वेलनेस सेंटर को उन्होंने बेचने के लिए दिये और जो मुफ्त मिलने वाले injections थे वो शिवसेना नेता ने बेच के लोगों को वो injections उन्होंने दिये और ये जो injections है ये इस तरह से देने के कारण यहां पे एक काला बजार injections का यहां पे हुआ है जो मुफ्त मिलने थे injections वो मुफ्त नहीं मिले मैं भारत सरकार से और राज्य सरकार से ये मांग करती हूँ कि ये CSR फंड से जो 1000 इंजेक्शन कलेक्टर ने एक शिवसेना नेता के मांग पर उनको दिये है इसमें एक fair inquiry हो और जो भी दोशी है उन पर कारवाई हो